यूपी की सियासत में suspense कायम है। यूपी के सीएम yogi adityanath की कुर्सी और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह की कुर्सी पर suspense के बाद राधा मोहन सिंह के बंद लिफाफे ने सनसनी फैला दी है। अटकलें लगाई जा रही हैं कि इस बंद लिफाफे में कई लोगों की किस्मत बंद है। यूपी में कैबिनेट में कुछ बदलाव हो सकते हैं। वैसे प्रदेश प्रभारी राधा मोहन सिंह ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से अपनी मुलाकात को सामान्य मुलाकात बताया है, लेकिन राजनीति में मुलाकात सामान्य कहां होती है जनाब, और वो भी तब जब आपने राज्यपाल को बंद लिफाफा पकड़ा दिया हो। वैसे तो यह अटकलें लगाई जा रही थी कि सीएम योगी का राजकाज जाने वाला है और उन्हें वनगमन की तैयारी कर लेनी चाहिए। केशव मौर्य की किस्मत एक बार फिर चमकने वाली है। प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव को इस पद से, उनके इस पद से स्वतंत्रता मिलने वाली है और मौर्य यूपी बीजेपी के अधिनायक हो सकते हैं या फिर यूपी के जनगण मन के अधिनायक भी बनाए जा सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। नहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष पद से स्वतंत्र देव स्वतंत्र हुए और न ही योगी को वन प्रस्थान करने का फरमान आया। हां, यह जरूर साफ हो गया कि अगला चुनाव बीजेपी योगी बाबा के नेतृत्व में लड़ने वाली है। लेकिन यहां तनिक ध्यान देने वाली बात यह है कि यह कभी नहीं कहा गया कि चुनाव के बाद भी cm वही बने रहेंगे। विधानसभा चुनाव के चेहरे हैं वो, चुनाव के बाद चेहरा बदल भी सकता है, जैसे केशव जी के साथ हुआ था। जब उन्हें चुनाव से पहले बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था, ऐसा लगा था कि चुनाव में जीत के बाद cm वही बनेंगे। ओबीसी क्लास के लोग इन्हें cm समझने भी लगे थे। लगा था अब यूपी का भार केशव के कंधों पर आएगा, लेकिन ऐन वक्त पर किस्मत का कनेक्शन टूटा और योगी जी से जाके जुटा। ऐसे में केशव मौर्य के पास cm वाली कुर्सी तो मिली, लेकिन बिना पावर वाली। cm जी के आगे डिप्टी लग गया, cm के आगे डिप्टी लग गया और आज तक लगा हुआ है। बीच में उम्मीद जगी थी, लेकिन फिर पानी फिर गया। लेकिन योगी के जन्मदिन वाले दिन से योगी जी को एक भय जरूर सताने लगा होगा। आखिर सबने उनको बधाई दी, लेकिन ऊपर वाली जोड़ी की तरफ से मौन व्रत रहा। योगी जी ट्विटर वाली चिड़िया को ताकते रह गए, लेकिन चिड़िया उनका संदेश लेकर नहीं आई। निराश तो हुए होंगे, लेकिन जितने निराश योगी जी होंगे उससे कहीं ज्यादा कोई और जी खुश हुए होंगे। शायद एक उम्मीद बंधी होगी, चुनाव में ना सही, चुनाव के बाद ही चेहरा बदल जाए। अब उस बात पर भी ध्यान दे लेते हैं जो अधूरी रह गई थी, वह यह कि बंद लिफाफे वाली बात। आखिर राधा मोहन जी के लिफाफे में क्या है? अब बंद लिफाफे में क्या है यह तो देने वाला जानेगा या उसे पाने वाला, और जब वो बताएगा उसी हिसाब से हम भी बकबकाएंगे। तो लिफाफा खुलने दीजिए, हम फिर आएंगे।
तब तक मेरे नए पुराने वीडियो देखते रहिए, कमेंट भी करिए, कैसा लगा यह भी बताइए। अच्छा चलते हैं, कहा सुना माफ करिएगा, नमस्कार।